नमस्कार, Bihar InShots देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ ऋषिका। राज्य में शिक्षा व्यवस्था को लेकर लगातार फरमान जारी किया जा रहा है। बच्चों को अच्छी और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले इसके लिए लगातार कोशिश की जा रही है। ऐसे में ये खबर Aurangabad जिले से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर एक विद्यालय में अभी भी शिक्षकों की दबंगई देखी गई है। School में फर्जी तरीके से हाजिरी बनाई जा रही है और जब महिला शिक्षक ने इसका विरोध किया तो उनके साथ बदतमीजी भी की गई। पहले आप महिला शिक्षक को सुने।
एक्चुअली मैं बीस फरवरी दो हज़ार बाईस फरवरी दो हज़ार बाईस को मैंने ज्वाइन किया है राजकीय मध्य विद्यालय अहियापुर। और एक्चुअली मेरी मम्मी की तबीयत ख़राब थी, किडनी पेशेंट थी, जिसकी वजह से कि मैं रोहतास ज़िला की हूँ और वहाँ पे मेरा ज्वाइनिंग कोई देखने वाला नहीं हुआ था, इसी वजह से मेरा ज्वाइनिंग यहाँ पे हो गया था।
जी।
और यहाँ पे रास्ता बहुत टफ है, पाँच छः किलोमीटर टफ मैं जाकर जाती हूँ, पढ़ा कर आती हूँ।
जी।
और जब से मैंने ज्वाइनिंग किया है तब से Teachers जो हैं आते नहीं हैं और इस चीज़ को प्रिंसिपल अलाउ कर रहा है, मतलब कि वो दस दिन पर आके हाजिरी बनाते हैं।
हम्म। कौन टीचर हैं जो?
त्रिपुरारी शरण और ये दीपक कुमार और शिवशंकर कुमार। शिवशंकर का दुकान है गोह में, वो अपना दुकान चलाते हैं।
हम्म।
और दीपक कुमार का बिजनेस है गया में, वो मोबिल डिवीजन का एजेंसी है और गया में पार्ट्स जिम है और गोह में पार्ट्स का दुकान है।
हम्म।
जिस बिजनेस से कि उनको फुर्सत नहीं मिलता है, इसी वजह से वो एब्सेंट रहते हैं।
हम्म।
और ये प्रिंसिपल को क्या पैसा देते नहीं देते हैं ये मुझे पता नहीं है। तीनों Teachers एब्सेंट रहते हैं और उन सबका क्लास मैं वन टू एट अकेले क्लास लेती हूँ और प्रिंसिपल भी बैठे रहते हैं।
जी।
और जिसकी वजह से कि क्लास नहीं होने की वजह से बच्चे प्राइवेट School में जा रहे हैं, उनके गार्जियंस हमसे बोलते हैं और बच्चों बच्चे जाने पर कहते हैं कि नहीं सर लोग आते हैं।
हम्म।
बाद में मैं पूछी हूँ कि क्यों बोले हो, तो वो लोग बोल रहा है कि हमारी हाजिरी वो बनाते हैं, हम लोग नहीं भी आते हैं, प्राइवेट School में जाते हैं तो हमारी हाजिरी वो लोग बनाते हैं, इसी वजह से हम लोग बोल दिए हैं कि सर लोग आते हैं।
हम्म।
और काफ़ी चोरी सरकार की चीज़ें हो रही वहाँ पर जब से मैंने ज्वाइन किया है। चावल जो रसिया लोग हैं चावल ले कर जाती है, बच्चों का खाना नहीं बनता है। और चार सौ का बच्चे अटेंडेंस बनाए हैं और मात्र जब से मैं आई हूँ मात्र सिक्सटी सेवेंटी ज़्यादा से ज़्यादा आते हैं। और जब से मैं जा, जा रही हूँ तभी से सिक्सटी सेवेंटी आए, उसके पहले एक भी बच्चे नहीं आते थे।
अभी जो आज जो हादसा हुई, वो घटना हुई, जो BEO साहब गए थे जांच में।
हाँ, तो आज हादसा हुई तो सिर्फ वो टीचर नहीं, हमेशा प्रिंसिपल वो दो साल से हमारे हमरे को मेरे को ऐसे बोलते हैं, लेकिन मैं चुपचाप रहती हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि ट्रांसफ़र करा लूँ। मैं बहुत बार दौड़ी भी हूँ। अभी कुछ ही दिन पहले मैं गई थी ये सचिवालय में पटना, और मुख्यमंत्री जी से मिलने का मुझे नहीं मिला।
हम्म।
उन्हें भी इन्फॉर्म करना चाहती हूँ कि मुझे बहुत मुश्किल हो रहा है, पैदल चल के आना जाना पड़ता है।
जी।
और ऊपर से यहाँ पे जो Teachers हैं वो बिल्कुल उदंड हैं, बोलने का तमीज़ नहीं है, मारने को दौड़ते हैं, बदतमीज़ से बात करते हैं। और
अभी अभी जो हमको ये बताइए कि BEO साहब वहाँ गए, तो जानलेवा हमला हुई इन पर?
वो मेरे को मारने चला था और फिर वो बोले हैं बचाने के लिए, तो उनके ऊपर जानलेवा हमला हुई।
उन उन पर भी हुई है।
हाँ, ऐसा मेरे को हमेशा मारने चलते हैं।
पुलिस पुलिस गई थी?
हाँ, पुलिस गई थी, पुलिस ने अपना अच्छा से काम किया, पुलिस के काम में कमी नहीं था और ना BEO साहब के काम में कोई कमी है।
क्या नाम है आपका?
काजल।
सर, आदरणीय K K Pathak मुख्य सचिव बिहार पटना शिक्षा विभाग तथा जिला शिक्षा पदाधिकारी Aurangabad के आदेशानुसार, वैसे आज मेरा डी एम सर के आदेश के अनुकूल भी मेरा आज जांच कार्यक्रम निर्धारित आठ दस विद्यालय का था, जिसमें एक अहियापुर भी था। मैं वही अहियापुर में जांच करने सर गया तो जांच के क्रम में सर काजल कुमारी और हेड मास्टर साहब आपस में बाता बाती कर रहे थे कि दीपक कुमार और शिवशंकर बाबू कल और परसों नहीं आए, उनका हाजिरी खाली था, आज आकर के दोनों बना लिए हैं। दीपक कुमार परसों और शिवशंकर जी माने की तीन तारीख को, ये दोनों आपस में बहस कर रहे थे। वो हेडमास्टर साहब कह रहे थे कि आप हमारी व्यवस्था में गलत ही करते हैं, ये करते हैं। वो मैडम बोली नहीं, हम आप खाली था, हम देखे हैं, और फिर भी आप मैंने उसका हाजिरी बनाए हैं। इसी बीच सर चल ही रहा था कि दीपक कुमार कहीं किसी क्लास में सर पढ़ा रहा होगा या खड़ा हो, जहाँ भी हो, हम सर नहीं देखे उसको। वो आया और कहने लगा काजल कुमारी को कि तुम कौन होती हो, मैंने कौन आदमी कहाँ है कि हाजिरी बनाया नहीं बनाया, तो तुम कौन होती हो कहने वाला, हम तुम चारों शिक्षकों को तुम परेशान कर रखी हो, तुम तुमको तुम नहीं चलेगा।
शिक्षिका काजल कुमारी को बोल रहे थे,
शिक्षिका को बोल रहे थे, हाँ उंगली दिखा दिखा जोर जोर से आवाज में। तो हमको थोड़ा सा खराब लगा। हमने एच एम से कहा कि देखिए अनुज बाबू, कि जब आप बैठे हुए हैं, हम भी बैठे हुए हैं, तो आपका एक शिक्षक अनावश्यक रूप से क्यों आकर के इसमें ओवरटेक कर गया? उनसे तो नहीं बुलाए, उनसे तो बातचीत नहीं हो रही है, वो क्यों इस मामले में टपक गए? इतना ही सर हम बोले कि दीपक कुमार उसको छोड़ करके हम पर हमला, एक तरह का जैसे शेर झपटता है ना बकरी पर, जहां हम छिपे, जानलेवा हमला, बिल्कुल जानलेवा हमला।
मतलब जानलेवा हमला किया,
इसी बीच उनके ही विद्यालय के प्रधानाध्यापक अनुज बाबू और त्रिपुरारी शरण ठाकुर शायद जो भी हो, ये दोनों आदमी उनको पकड़ करके ऑफिस से बाहर कर दिया।
मतलब गला दबाने की कोशिश की गई।
गला ये गला दबाने की असर बलिष्ठ छह फिट्टा जवान है, आप भगवान उतना शरीर भी दिए हुए हैं, उसके निकट में सर हम तीन का है, उस सर पकड़ा जाते ना, आज हमारा ठट्ठा दाबिए देता हूँ ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
अच्छा, गला दबा देते हैं।
जिस प्रकार का उसका रुतबा देखे ना सर, अटैकिंग मूड देखे ना, और सर विदित हो यही शिक्षक मेरे साथ गांधी स्मारक उच्च विद्यालय में दो सौ शिक्षकों के बीच में खुलेआम कहा कि तुमको पटक करके मूड़ी में गोली मारेंगे। मैंने इसकी सूचना विधिवत रूप से थाना में भी दिया, सब मैंने पदाधिकारी को भी दिया, लेकिन कुछ नहीं हुआ।
सूचना देने के बाद अभी जो घटना हुई तो पुलिस आई थी?
पुलिस आई थी सर, हमने सर फोन किया do sir को, हमने अनुमंडलाधिकारी को फोन किया, हमने बी डी ओ सर को फोन किया, तो सभी वहाँ पर एक दर्जन मैंने लगभग छः मैंने दर्जन मैंने मैंने छः सिपाही या जवान कहिए और एक कंट्रोलर जो उनका होते हैं, मैंने जो बड़ा बाबू जिनको नियुक्त किए होंगे वो आए।
तो जैसा कि आपने BEO को सुना, जिन्होंने बताया कि जब वो निरीक्षण करने School में पहुंचे तब हेडमास्टर और महिला शिक्षक के बीच झड़प हो रहा था, जिसकी वजह से यह मामला काफी ज्यादा बढ़ गया, जिसके बाद BEO ने इसकी सूचना वरीय अधिकारी और पुलिस को दी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। खबर देखने के लिए शुक्रिया।